एक दम फिट फाइन परफेक्टली फाइन एक और हम लोग लास्ट आज बायर टेक्नलोजी की जो एप्लिकेशन्स हैं उसके लास्ट हम लोग 50 पॉस्चन्स करने वाले हैं हम NCRT सारांस में डेली बेसिस पर NCRT की हर एक लाइन को कवर करते हैं तो एक NCRT से मैच कराता हूँ कि यह लाइन NCRT से कहा है और इसको करते हुए हम लोग complete series को खतम कर रहे हैं ठीक है तो NCRT daily basis पर हम यह शाम को कर रहे हैं ठीक है तो चलो शुरू करते हैं कहानियों को क्या मैं live हूँ yes or no शालो जी है न चल शार्ट करते हैं चीजों को और मुझे सब सारे बच्चे अल्रेडी जानते हूँ yes or no सारे के सारे बच्चे बट यह जो बच्चे नहीं जानते हैं मैं उनके लिए specially बता दूँ मैंने में जन्रागतिवारी मैं अनकाडमी पर आपको प्लस प्लेटफॉर्म पर बैलो जी पढ़ाता हूं और यह मेरी अनकाडमी की प्रोफाइल है जो आप लोग फॉलो कर सकते हैं किस चीज के लिए तीन चीजों के लिए पहली चीज आपको स्पेशल क्लासेंस की नोटि प्लस पर आना चाह रहे हैं उनके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्जिनिटी यह कि सिक्स मन्थ के अंदर आपको डेली क्लासेज मिल रही हैं बहुत अच्छी बात यह दूसरा अनलिमिटेड आप लोगों को एसस मिल जाता है अनलिमिटेड एसस का फायदा क्या फिजिक्स केमेस्ट्री और बायलोजी के जितने भी प्लस के एजुकेटर्स हैं वो सब आपको पढ़ने का मौका मिलता है यह एक बहुत अच्छा बेनेफिट तुमको मिलता है अनकाडमी साथ-साथ में एक सबसे अच्छी चीज यह एक बहुत बहतरीन चीज यह कि अनकाडमी तुमको क्विजिज के फॉर्म में और तुम्हारे डाउट्स के फॉर्म में यह सब कुछ चीज़ें तुम लोगों के लिए कर वा रही है तो अनकाडमी पर तुमको लाइफ क्विजिज है यह सारी चीज़ें मिल जाती है ठीक अनलिमिटर डाउट ले सकते हो बहुत है का काम करता है जो तुम्हारी प्रिप्रेशन स्ट्राटीजी से लेकर तुम्हारी टेस्ट अनलेसिस से लेकर परस्नलाइज फीडबैक से लेकर टाइम मैनेजमेंट एक्जाम अप्रोच हर वो चीज में गाइड करेगा जिसमें किसी बच्चे को दिक्कत आती है कई बार बात समझ बार यह पॉसिबिलिटीज आपको अनकाडमी के आइक्वानिक सब्सक्रिप्शन में मिलती है इन फाक्ट वो तुम्हारे लिए स्टडी प्लानेर भी प्रिपेर करके देखा आपके जो परस्नल पोच है स्टडी प्लान है बाई वीकली रिव्यूज है कि कैसी आइक्वाइदे हैं इनके लिए कुछ भी नहीं करना अप्लस या आइक्वानिक पर आना है राइट ऑप्शन सेल्क करना है क्योंकि आप नीट यूजी के बच्चे हो तो अपना गोल भी क्या सेलेक करेंगे नीट यूजी फिर वहाँ पर आप्शन आएगा प्लस या आइक 0.80 sir this is the code यह code आपको नीचे दिख रहा है इस code को जैसे ही apply पर click करेंगे आपकी जो भी fees यहाँ पर इस जगह पर दिखाएगी इस जगह पर आपको जो भी fees दिखाएगी वो आपको 10% off को कर वो fees कितनी हो जाएगी बच्छों बिल्कुल clear form में तो it will be like 25,000 it is 34,000 and it is for 50,000 right तो कहानियों को systematic form में आपको यहाँ पर समझना है simple language systematic form में ठीक है ना two year के बच्चे जो है जो लेवंतिये हैं उनके लिए इतना बहतरीन प्लान 50,400 में physics chemistry biology इंडिया के top educator से पढ़ने का मौकानत है same for 2021 exam वाले बच्चे 6 month और 12 month का subscription ले सकते हैं time निकला नहीं है जब जागो से तुम्हें लगता है कि कोई मुझे guide कर दे फिर मैं पढ़ाई शुरू करो parallel में मुझे कोई देखता रहे कितना हो गया कितना नहीं हुआ तो अगर ऐसे बच्चे हो तुम तो iconic तुम्हारे लिए बहतरी है ना iconic कई बार होता प्रेसर जासा चाहिए कि कोई-कोई मुझे ब 24 मंत के लिए 90 ठीक है अदर्वाइस यह इतना दिखाएगा यह code यूज कर लेना बच्चों यह वाला code यूज कर लेना तुमको यहां पर जो code दिख रहा है न यह code तुम लोग यूज कर लोगे तो possibilities automatically बढ़ जाए ठीक है हम लोगों को start कर लिना चाहिए क्या अब कल 50 questions कर लिये थे आज हम इसके further questions की बात करेंगे बच्चों ठीक है चालो जी तो कहानियों को systematic start करें जहां छोड़ा था वहीं से और यह question तो हम लोगों ने proper check भी कर लिया था यह वाला question को हम लोगों ने proper कर भी लिया था जितना marketed in India marketed in India राइट यहां पर बात कर रहे हैं है यहां देख रहा है 12 product quick form में हम लोगों ने कल भी लिया था यहां पर answer will be 51 का answer क्या चला गया बच्चों 51 का C कल कर लिया था यह तो कल कर लिया था still 52 की बात करें मैं बच्चों 52 easy and simple which of the following is not used as a bio weapon which of the following is not used as a bio weapon बहुत अच्छा question है simple और आसान 52 देखो यह toxic produce करता है smallpox थी एक disease causing है anthrax को bio weapon ने use किया ही गया था but bacillus thuringiensis is not used never ever ना इसको हम ऐसे उसमें यूस कर थे ठीक है ना next question हम 100 तक जाएंगे पच्चों हम 100 तक जाएंगे प्रपर की the main challenge for the production of insulin using our dna technique using what our dna technique बहुत आसान कोशे नहीं है बहुत आसान है बहुत आसान है ठीक है तो 53 के जब मैं बाते करूँगा तो main challenge क्या है देखो एक c peptide होता था सबको पता है alpha chain, beta chain और यहाँ पर c peptide तो यह c peptide को निकालना सबसे बड़ा challenge थीक है यह सबसे बड़ा challenge था किस company ने इसको फिर finally कर दिया, eli lily company ने, क्या याद रखेंगे eli lily company याद है सबको ओके, शालो जी अगली बात करते हैं तो यह कहानी आपको बिल्लकुल clear form में याद है फिफ्टी फॉर की बात करें तो ट्रांजनिक प्लांट आर प्रोडूस्ट बाइड ट्रांजनिक प्लांट कैसे प्रोडूस्ट होते हैं बच्छों, clear form में, simple question है easy question है ट्रांजनिक प्लांट आर प्रोडूस्ट बाइड तो देखो, inducing gene mutation नहीं, gene mutation से ट्रांजनिक नहीं बनते हैं आप hybrid भी नहीं बोलेंगे, ठीक है, तो mutation से कुछ नए varieties बन सकते हैं बट उसको ट्रांजनिक नहीं बोलेंगे एक, arresting spindle fiber formation, तो उससे polyproidi वाली चीज़े बन जाती है, ठीक है, sex chromosome से कोई मतलब नहीं है, it is foreign DNA, है ना चलो जी, कहानिया बिल्कुल clear, 54 का answer आपके पास क्या हो गया, D, wonderful, 54, है ना, D, introducing foreign gene, NCRT की बाते हैं, चीज़ों को याद रखें, 54 का, चलो, रक्ष्मिता ने बिल्कुल ठीक बोला 55, peptide A and peptide B is linked by how many di-sulfide ligation, कितने, between the, their, pro-insulin, देखें क्या, यहाँ पर peptide की बात कर लेते हैं, है ना, तो आप अगर यहाँ पर ध्यान से, ध्यान से देखोंगे, ध्यान से देखना है, देखो, insulin, consist of two short polypeptide chain, chain A and chain B, they are linked together by di-sulfide bridge, di-sulfide bridge, डाई मतलब दो, तो दो से बांड आपको यहाँ दिख रहे हैं, एक इस पार्ट में और एक से इस पार्ट में, दो जबहों से यह जुड़ा है, आंसर बचों कितने जुड़ जाएंगे, है ना, तो यह कहानी आपको ट्लिया है, done, 56 की बात करें, easy and simple, आसान question, 56 बचों, जल्दी से बताएं, चलो, बहुत अच्छे बिटा, 56, some of the steps involved in the production of humulin are given below, choose the correct sequence, choose the correct sequence, बहुत अच्छे questions, 56 की बात करें, अच्छा और simple question, याना, अच्छा और simple question, 56, तो it is what, sequence में हमारे पास सबसे पहले क्या है, हम synthesis करेंगे इसका क्या, human insulin का artificially done, फिर क्या करेंगे, insertion of human insulin gene into plasmid, इसको पहले तो देखो, जहां से हमें निकालना है, for example, वो आपका जो beta cells हैं, वहाँ से हम निकालते हैं, pancreas से, वहाँ से निकाला, निकालने के बाद क्या करेंगे, उसको plasmid में डाले, एक, डाल दिया plasmid में, plasmid में, ये second हो गया, plasmid में डालने के बाद, उस recombinant plasmid को उसके host में डालेंगे, जो की equal आई है, ठीक है न, ताकि वो multiply करेंगे, और जो निकाला उसमें कुछ debris भी होती है, finally हम उसको purify करेंगे, तो answer 5, 6, 4, 3, 2, 1, बहुत easy, simple, थोड़ा सा concept clear है, तो चीज़े possibilities बन जाएंगे, 57 की बात करेंगे, which company, American company, उसने humulin बनाई थी, 57 तो बहुत easy है, बहुत easy, right, तो which company, American company in 1983, prepared humulin, human insulin, सबको याद है, Eli Lilly company, right, बिल्कुल clear, 57 में, शृती बिल्कुल अच्छे बिटा, बहुत अच्छे, perfect, Eli Lilly company, प्यूशी है, शृती है, और कौन-कौन है, अनिल बच्चा है, बहुत अच्छे, 58 की बात करेंगे, 58, easy and simple, during the process of pro-hormone, उसका नाम क्या है, pro-insulin, during the process of this, pro-insulin, बहुत simple, into mature insulin synthesis, क्या किया जाता है, जब एक pro-insulin से mature insulin बनाते हैं, तो we have to remove that C-peptide, तो अब बच्चों इस बात को याद कर लो, Eli Lilly company ने किया क्या, उन्होंने कुछ जादू नहीं किया, उन्होंने क्या किया, ए जो था न, alpha peptide जो था, उसको separate E-coli में ग्रो किया, बीटा को separate E-coli में ग्रो क किया, जब alpha और beta दो chain बन गए, अब उनको उन्होंने artificially disulfide linkage create कर दिया, इससे फाइदा किया हुआ, C-peptide बनने का मौका ही नहीं मिला, this is the method by which ये एक functional insulin बन गया, क्योंकि C-peptide था, तब तक वो functional नहीं था, that is got as pro-insulin या pro-orm, right, ये कहानी, बिल्कुल clear form में सारे बच्चो ही पढ़ रहे हैं, 59, select the true statement from the following, select the true statement from the following, from animal source, ये बहुत सीधी सी बात है, may develop allergy in some patient, ये बात ठीक है, पहले जब insulin निकाला जाता था, अगर तुन्हें पता हो, तो ये pig से isolate किया जाता था, बात समझ पार हो, जो pig होते हैं, swan होते हैं, तो वो जो दूसरे animal का protein है, वो हमारी body में allergy cause कर देता था, that's why we have to move to the recombinant insulin, right, तो ये बात बिल्कुल ठीक है, अच्छा, C-peptide is not present in mature insulin, क्या ये बात ठीक है, हाँ, बिल्कुल ठीक है, बट उसको हमें समझना होता, है न, recombinant therapeutic do not induce unwanted immunogenic, हाँ, बिल्कुल ठीक है, ये recombinant ह है, that's why, अच्छा, अब यहाँ पर पूछा, insulin can be administrated orally to the diabetic patient, अब बच्चे तुमसे एक question पूछ रहा हूं, हला कि ये गलत, नया brand new crash course form में, तुम दोंगे लिए start करना चाहरा, एक नया batch form में, okay, so बच्चों मुशायद कुछ network में issue था, अभी ठीक है शायद, अभी तो ठीक आ रहे, right, क्या मैं live हूं दुबारा से, yes or no, okay, perfect, चलो फिर 60 answer दे दो, 60 answer दे दो, बच्चों, बिल्कुल clear, अभी ठीक है, अभी perfect है, fine है, चलो, start करते हैं, में भी कुछ buffering रही होगी, तो मैं तुमसे एक question पूछ रहा था, बच्चों, एक question पूछ रहा था, अभी ठीक है क्या, अभी perfect है, जल्दी बताओ, अभी network ठीक है, हाँ जी, बच्चों, network ठीक है, yes or no, हाँ जी, चलो, perfect, अब तुमसे एक question पूछ रहा हूँ, then we will move to next question, why, we cannot take insulin orally, हम insulin को orally क्यों नहीं ले सकते हैं, 59 का answer तो चलो ठीक है, 1, 2 and 3 ही correct है, बट इसको orally क्यों नहीं ले सकते हैं, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी से quit form है, I am waiting कि तुम लोग इसका answer दो, फिर मैं next question पर जम्प करता हूँ, जल्दी से, और 60 question का answer तो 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 तरह हम लोग देखते हैं, तुम लोग chat box में लिखो, मनना चाहता हूँ, चलो, cancer is generally caused due to activation या फिर conversion off, हैना 60 की बात करें, तो proto-oncogenes की बात करें, किस की बात करें, proto-oncogenes and oncogenes, और it is inactivated by tumor suppressing cell, अच्छा, शृती ने मुझे answer दिया है कि sir, blood glucose level बढ़ जाएगा, और कोई बच्चा answer देना चाहेगा, तो देखो, insulin को हम ओरली इसलिए नहीं ले सकते, because, इस बात को समझना यह घट जाएगा, जो भी तुमारा, हम इसलिए ओरली नहीं ले सकते, क्योंकि insulin खुद एक protein है, insulin खुद एक protein है, और protein हमारे body में digest हो जाएगा, protein हमारी body में क्या हो जाएगा, digest हो जाएगा, concept समझ पा रहे हो, बिल्कुल clear form है, चलो अगली बात करें, 60 concept क्या हो गया, this, 60 concept बच्चों क्या हो गया, this, right, और यहाँ पर आप लोगों को एक बार दिखा देता हूं, रहा लिया, this, proto-op है, और को की बात करें, आच्छा, चलो जी, यह answer, जो 61 का आई Marka 151,인가 बात रहाँ, प्रिप्टाइब क्च्च आए, यह बहुत फ़ी कोर्षिंफ है, बहुत की इजी कोर्षिंफे था सवली भत्प्टाइब है कॉट्छी इजए कानली प्रिटारीयन के मेर्ट पर पास्ट ए UP MARK 61 it will be what answer C chain C chain will be removed done next BT toxin is not toxic to human being because BT toxin human being toxic नहीं है क्यों है clear form में बताएंगे हमने क्या किया जो है जो cotton है वो human के लिए बत्लाब उस तरह का BT toxin अगर हम किसी तरह खा लेते हैं तो हमारे को क्यों नहीं toxic है ये बाते clear है जल्दी से बताएंगे तो BT toxin क्यों है non-toxic human के लिए क्योंकि pH इसको चाहिए basic human का जो pH है चाहिए saliva है चाहिए वो stomach है वहाँ पर है acidic it is not inactivated form में ही रहेगा they need basic pH ये 62 का आपको answer समझ में आ रहा है it is this conversion of pro BT toxic and BT toxic takes place only in highly alkaline condition ये word याद रखेंगे highly alkaline condition word को याद रखना है clear, बिल्कुल done form में चलो 63 की बाते कर ले ये वाला diagram एक बार देख लो क्योंकि बढ़ा है तो मुझे उपर लेकर जाना पड़ेगा ये C peptide है अब पूछा है B पूछा क्या है question ये देख लो बस which part of diagram show that insulin in our body is synthesized in immature form किसकी वज़ा से ये immature है जल्दी से बताएंगे तो C peptide अगर हटा दें तो बचा क्या A and B तो ये कहानिया clear होगी A और B ये finally mature बन जाएंगे इनके बीच में C peptide है 64 का answer देंगे वाई इस एंसुलेन नौट अड्मिनिस्टेटेड ओरली टू डाबटिक पेशेंट जल्दी से तुम्हारा question का answer बल गया क्योंकि डाबटिक पेशेंट को आप peptide दे दोगे वो digest हो जाएग बाकी answers गलत हो insulin is bitter in taste इससे कोई मतलब नहीं है insulin leads to peptic ulcer इससे कोई मतलब नहीं है blood glucose label से इसका कोई मतलब नहीं कि insulin जाते ही सारा glucose absorb पहलेगा खुद protein है protein will digest it 64 answer मिल गया तुमको बात यह समझ में आ रही next 65 अगला question the method of DNA fingerprinting involves the use of and I involve the use of 65 की बाद तो DNA fingerprinting में बच्चों हम क्या use करते हैं quick form में answer चाहिए मुझे it will be what first clear आज अब pro insulin क्या होता है सबको पता है 66 बता दोगे तो मुझे अच्छा लगेगा कि हाँ बच्चों का concept clear है कई बार नहीं गलती से गलत कर देते हैं क्या बोला गलती से गलत कर देते हैं तो मुझे जल्दी से बताएंगे pro insulin contain quick form में बताएं सारे बच्चे 66 में answer क्या होगया A, B और C यह तीनों ही answer यहाँ पर चले जाएंगे done अच्छा मेरी video ठीक आ रही है बच्चों yes और no मेरी video ठीक आ रही है सारे बच्चों को yes और no या थोड़ी बहुत अटक रही है अच्छा what is the source of TIE plasmid which is modified and used as a cloning vector to deliver the desired gene into plants 67 की बात यहाँ पर plant का नाम लेते ही हमको क्या यूज़ करना है यह ना चलो ठीक है बटा thank you thank you मुझे लगा शायल अटक रही हो क्योंकि अटक रही होती है फिर मैं इसको बंद करता कुछ और ट्राइ करता है या इसको कल पर पोस्पोन करता है अगर ठीक चल रही है तो दान है ठीक है ओक इसका हम सबस्ट चलिएग करन शेख लीट करता है तो यह अंटी ना वेशने कहना है जल्दी से बताएंगे श्क्स्ती एट रही है ब्याद करें यह ए जो जीए तरपिए ले की यह गई थी यह और आए यह यह चिई आए यह तीए श्गेट की गई टिश है आश्लाव्टी तो चीजों को याद रखेंगे 69 की बात ही करें 69 की बात करें Easy and simple, बहुत आसान तो thermostable enzyme that is TAC and PFU isolated from thermophilic bacteria thermophilic bacteria right कहानियों को समझेंगे 69 69 तो answer में भी what? DNA polymerase तो जो TAC है वो है क्या question क्या पूछा, TAC क्या है चलो TAC तो पूछ लिया PFU कल को सिर्फ पूछ लेता, TAC ना बोलता तब भी आपको याद रखना है क्या thermophilic bacteria, very simple, very important आसान है, simple question number 70 की बात करें 70 की बात करें select the incorrect matching incorrect matching question 71 बता होगे तो मुझे अच्छा लगेगा, हाँ बच्चों का concept clear है 70 का आंसर दो जल्दी से देखो, ELISA मतलब enzyme linked immunosorbent assay यह यहां से बात करें, phenyl ketone urea बिल्कुट ठीक polymerase chain reaction बिल्कुट ठीक enzyme linked immunosorbent assay बिल्कुट ठीक, इससे AIDS वगरा चेक करते हैं ADA का मतलब adenosine deaminase यहां पर सिर्फ aminase दिया हुआ है तो आंसर गलत हो, ठीक है, तो 70 का आंसर हो गया, 1, perfect, बहुत अच्छा term molecular seizure generally refers to, 71 की बात करें 71 की बात करें, term molecular seizure generally refers to, बहुत आसान और easy term molecular seizure generally refers to जल्दी से बताएं, आसान है, yes, it will be what, restriction endonuclease, बहुत simple, बहुत आसान, clear, चलो next one, 72 की बात करें ADA deficiency किसकी वजह से होती है, ADA deficiency is due to, simple question है, ADA deficiency is due to, insertion of gene है, या deletion of gene है, तो आपको पता है, एक gene हट जाता है, जिसकी वज़े से, adenosine deaminase के पौम में, deficient हो जाती ही body, तो वो आपका immune system weak होने लगता है, दीरे दे, और जिसकी वज़े से, एक disease होती है, उसको बोलते है, severe combined immunodeficiency syndrome, है ना, समझ गए, तो deletion of gene, not insertion बच्चे न, deletion of a gene, 72 की बात, बिल्कूँ clear form में करेंगे, दिखाओं कहाँ पर है, यह देखाता हूँ, दिखाता हूँ, रूटो, wait a minute, यह NCRT करी रहे हैं, तो थोड़ा भेंसे समझ लिते हैं, यह तो humulin की बात होगी, यहाँ gene therapy की बात करेंगे, मैं तुम्हें दिखा रहा हूँ, रुको, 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 हाँ, यह देख रहा है, यह देख रहा हूँ, the disorder is caused due to deletion of a gene, यहाँ आफ एड़नोसिन डियमिने, क्या यहाँ से तुम्हारा concept clear हो रहा है, बच्छो, यहाँ से तुम्हारा concept clear हो रहा, that's it, ऐसी तुमको पुछना है, ऐसे तुमको समझना है, बस यह याद रखना है, clear form, चलो जी, तो दिस इस डिलीशन अब्जी, NCRT में हर्शीज लेख रखिये, permanent cure of ADA deficiency is, चलो NCRT से ही सर्च करते हैं, क्या लिखा हुआ है, अब permanent cure की बात करने हैं, हाँ, यहाँ देख रहे हो, ध्यान से देखना है, however, if gene isolated from marrow cell producing ADA is introduced into cell at embryonic stage, अगर मैं ADA वाली gene को embryonic stage में ही किसी person में डाल दू, तो that will become a permanent cure, उसको कोई जरूत ही नहीं पड़ेगी, बार-बार transfusion करानी की, ठीक, यह हमारे पास 73 का answer वच्छों क्या आ गया, simple question, 73 में, ADA gene introduced in early embryonic stage, ठीक है, done, बाते समझ में आ रहे हैं, बाते समझ में आ रहे हैं, next question is 74, first clinical gene therapy given to, मैंने अभी अभी बात करेंगे, 74 की बातें करेंगे, 4 year, 8 year, रुखना, 74, wait, ठीक है, यह आपको याद रखना है, 1990 में 4 year birth, अच्छान्ती डिसलवा जू करेंगे, तो 4 year याद करें, ठीक है, करें, done, 4 year birth, बिल्कुल clear, perfect, perfect, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, NCIT या में इशे, conventional method of diagnosis involved, conventional method की बात करेंगे न बच्छे, देखो, यह NCIT में दिया भी हुआ है, इसी के जस्त नीचे, अब तो ने ने आ गये न, using conventional method of diagnosis, serum analysis and urine analysis, है न, early detection इसकी वज़े से नहीं possible था, तो why we use modern analysis technique for the early detection, यह भी एक question बन सकता है, मेरी बात समझ लोग, यह questions है, serum, urine analysis यह सो पुराने जमाने के तरीके हैं, अभी भी use करते हैं, but early detection करना है, तो RDNA technology, PCR, ELISA, western blotting, ऐसे बहुत से method हैं, जो हम use करते हैं, आज की date में, right, यहां पर answer क्या आ जाएगा, urine analysis, option में serum analysis भी होता, तो मैं A और B लगा देता answer, ठीक है, perfect, PCR is used in detection of, PCR किस चीज़ के लिए use हो रहा है, HIV के लिए, cancer के लिए, genetic disorder के लिए ये भी देख लेते हैं, तो PCR की बात कर रहे हैं, ध्यान से देखना, यहां पर, PCR now routinely used to detect HIV, ठीक, एक, यहां पर यह कहानिया होँए, हाला कि बाकी भी दे रख है यहांपर, PCR के फॉर्म में, आपको यह चीज़ बिलकुल clear form में याद होनी चीज़, 76 में, cancer को भी detect कर सकते हो, HIV भी वहीं पर दे रख है, और genetic disorder, तो यह चारो ही बातें आपको 76 में याद रख 77, when a patient with defective ADA is treated, which are the following steps are performed for gene therapy, 77 की बात करें, 77, done, तो जैसे ही किसी को ADA है, कौन-कौन से steps होंगे, 77 की बात करें, सबसे पहले क्या करेंगे, lymphocyte लेंगे उसका, फिर उसको एक culture disc में, artificially उसको synthesize करेंगे, उसमें corrected फिर gene डालेंगे, हैना, और फिर उसको दुबारा जो patient उसमें डालेंगे, imagine करो, देखो, दो person है, यह देखो, हैना, यह देखो, दो person है, मान लो, imagine करो, एक दूसरा person है, मान लो, ठीक है, अब यह दो person है, यह corrected है, और यह दुखी है, इसको ADA deficiency, इसका normal gene इसमें introduce करना है, तो पहले तो मैं इसका gene निकालूँगा, फिर उसको culture करूँगा, artificially lab में, और फिर retroviral method से, yes, हमारे पास factor क्या है, retrovirus है, उसकी help से बच्चों हम किसमें डाल देंगे, इसके मिला, that's it, यह simple तरीका है, आपको याद रखना है, तो यह चीज़ें आपको यहाँ पर step by step, all of them में रखने है, ठीक है न, wonderful, शारो जी अगली बाब, 78 ही बात करें, which is the following, which is the following, is a benefit to have insulin produced by biotechnology, इनमें से कौनसी चीज़ है, जो biotechnological insulin produce करने में help करें, यह biotechnology से insulin produce करने से हमें कौन सा benefit मिला, 78 ही बात करें, बात को समझें, पहले चीज़ तो less expensive है, पहले जब pig से isolate करते हो थे, वो काफी expensive होती थी बच्चों, clear, it can be produced in large quantity, यह भी आद रखनी, क्या, it can be produced in what, large quantity, एक ही बार में हमने bioreactor में बहुत ज़्यादा quantity produced कर ली, ठीक है, अचा, pig वाला यूज करते थे थे, तो animal protein की allergic होती थी, तो non allergic है यह, answer वहर पास all of them चला, perfect, बहुत बढ़े, next question, काफी बचे बहुत अच्छी answers कर रहे हैं, है न, anil है, है न, sunali है, शृती है, चलो भई, अगली बात कर रहे है, which one of the following gene is defective in patient suffering from SCEID, अभी यह भी बात हुई, severe combined immunodeficiency syndrome, याद रखोंगे, SCEID, याद रखोंगे, आपको यह बात बिलकुल clear है, 79 में अंसर क्याद कर रहे है, चा, 80 की बात कर रहे है, question number 80, functional ADA CDNA can be introduced into cell of the patient, receiving gene therapy by using vector constituted by, बहुत simple question है, बहुत आसान question है, मजे से कर सकते हो, मजे से कर सकते हो बच्चों, है न, clear form में, try करो, ठीक, try करेंगे, try करेंगे भाई, तो कैसे introduce करेंगे, retrovirus की हम से, यहाँ पर देख रहा हूं, यह देखो लिखा भी हुआ है, दिख रहा है, यहाँ पर, सारे बच्चों को, a functional ADA using a retroviral vector is then introduced into lymphocyte, यहाँ पर factor क्या यूज़ कर रहा है, retrovirus, human में जब भी डालेंगे बच्चों, तो retrovirus यूज़ करेंगे, चलो, आखरी के 20 questions और कर लेते हैं, 20-20 questions और हैं, which of the following is used as a probe, AD1 की बात कर रहा हैं, तो yes, of course, single standard RNA हमेशा कैसे यूज़ किया जाएगा, प्रोब के फॉर्म में यूज़ किया जाएगा, है ना, विल्कुल क्लियर, next question, which gene does not appear in photographic film in autograff, autograff, 82 की बात करें, 82 की बात करें, try करें, 82, yes, तो autoradiography में, यह बहुत important question है, और मैं इस पर star लगा रहा हूँ, जिस बच्चे को doubt हो, मुझसे अभी पूछ लेगा, कभी भी जो PCR है, वो किसमे नहीं होगा, एक question और भी याद कर लो, तो PCR किसमे नहीं होगा, mutated gene में, word को simple language में याद रखें, क्योंकि mutation का कभी भी complimentary नहीं बनेगा, वो तो normal गया था, लेकिन mutated का complimentary फॉर्म में नहीं बनेगा, तो वो कभी भी PCR नहीं कर पाएगा धिंग से, तो वो उसकी photographic film भी नहीं बन पाएगी, autoradiography में, समझ गया है ना, इस तरह से हम लोग पता लगाते हैं, इस तरह से चीजों को पता लगाते हैं, clear, कहान या समझ में आ रही हैं, next, 83 की बात करें बच्चों, 83, which is the following is, based on antigen-antibody reaction, antigen-antibody reaction, 83 का answer, जल्दी से बताएंगे, बच्चों, 83 का answer, सारे बच्चे, जो भी हैं यहां पर, 83 का answer आपके पास क्या हो गया, ELIZA, क्या वोड यूस किया, ELIZA, perfect, clear, आचा, दो options दे रहा हूँ, one is, like, जो इस बार, biomolecules करना चाह रहे हूं, या फिर, कोई और chapter करना चाह रहे हो, जैसे की, breathing and exchange of gases, या फिर, या फिर, तुम biomolecules करना चाह रहे हो, कि biomolecules बहुट डिमांड ने थी, बच्छों की, कि सब biomolecules one shot करा दो, इस Saturday क्या चाहते हूँ, biomolecules, breathing and exchange of gases, या फिर circulation, तीरों में से मुझे idea दे दो, तो Saturday को, शाम को 6 बजे से, 9-10 बजे तक हम लोग खीच देंगे, अच्छे तरीके से, फिलाल, 83 की बात कर रहे हैं, next question, 84, बच्चे कहा रहे हैं, biomolecules, और भी कोई, सर बौटनी वाले चाप्टर, नहीं मुझे नाम बताओ, इन तीन में से options दे रहा हूँ, इन फाक्ट हम लोग इस चैनल पर प्रॉपर तुम लोगों के लिए क्रैश कूर्स स्टार्ट करने वाले हैं, कई टीचर साथ में मिलकर, तो वो भी प्लान में हैं, वो तो आटोमेटिक चलेगा ही चलेगा, चलो फिला, तो मुझे जल्दी से बता देना, ठीक है, कुछ बच्चे, breathing and exchange और circulation बोल रहे हैं, तो वही मैं देख रहा हूँ, let's see, देखते हैं, क्या करते हैं, 84 की बात कराएं, अंगला question, which of the following can be detected in ELISA, तो देखो, protein and agent आप पता लगा सकते हो, glycoprotein पता लगा सकते हो, antibody synthesized in pathogen पता लगा सकते हो, answer to be any of these, ठीक, अब जरा एक बात को समझना, यहां मैंने लिखा ELISA के form में, कहानी को समझना, अगर तुम बातों को समझ पा रहाएं, और यहां से कुछ चीजें पढ़ते हैं तुमारे लिए, ध्यान से समझना, अच्छा, तो यह ELISA हो गया, आपका enzyme link, और इस बात को तुमको simple language में समझनी है, simple language में, कि हम ELISA के थुरू क्या-क्या पता लगा सकते हैं, जहां से समझना, बहुत important है, ELISA is based on principle of antigen antibody reaction, एकदम hit question, सीधे पूश लेंगे नीट में तुम से, what is the principle behind ELISA, बात समझ पार, what is the principle behind ELISA, सीधी बात याद करेंगे, एक, दूसरी line उसी के नीचे, एक में, दूसरा, infection by pathogen can be detected by presence of antigen, और antigen में क्या हो सकता है, protein हो सकता है, glycoprotein हो सकता है, या फिर antibody को detect कर सकता है, तो ELISA इन तीन चीज़ों को detect करती है, protein, antibody, antibody भी protein ही है, glycoprotein भी एक तरह का protein ही है, तो इन तीन चीज़ों को तुमको याद रखना होगा, और इसका principle याद करना है, ठीक है, चलो, ओके, 85, answer यहाँ पर सारी चलेगा, protein antigen, glycoprotein और यह, यह सब कुछ NCID में है, यह mentioned है, और 95% of the all existing transgenic animal are, 84 question, मैंने पहली बार ध्यान दिया, कि हाँ glycoprotein भी वर्ड आ गया, protein तो आइडिया था, antibody भी आइडिया था, antigen antibody, बट glycoprotein पर ध्यान नहीं दिया, ऐसा कोई बच्चा है, उसी तरह से, 85 वाला भी question NCID में, बहुत silently लिखा हुआ है, उस पर तुमको focus करना है, over 95% of all existing transgenic animals are, देखेंगे यहांपर, जल्दी से दिखा दो भई, देखिया, transgenic rat बन चुके हैं, transgenic rabbit बन चुका है, pig बन चुका है, sheep है, cow है, fish है, इतने बन चुके हैं, जिसमे 95% चुहा है, mice, रट लेंगे, यह line किसने ध्यान दी पहली बार, अच्छा, ऐसा है क्या, दूसरा question, बच्चों बन सकता है क्या, transgenic rat, rabbit, मतलब कौन-कौन से organism का, transgenic form बन चुका है, ठीक है, यह चीज़े पूछी जाते हैं, दुम दों से, done, यह बात किसको किसको पहली बार पता चली, chat box में जरूर लिखो, मुझे लगेगा, हाँ, कुछ बच्चों को, मैं नई चीज़े सिखा पा रहा हूँ, done, next one, transgenic organism are used by, है न, okay, transgenic organism किस चीज़ के लिए यूज़ किये जाते हैं, तो यह भी आपके NCID में में बड़े प्यार से, क्या, study की, मतलब disease की study के लिए, biological product के लिए, और vaccine testing के लिए, तो जो बच्चे 12 में है न, उनका यह बहुत hit question आता है, देख रहे हो, benefits है, common reason for the production of prela, normal physiological and development, physiology and development के process को चेक करने के लिए, दूसरा, study of disease के लिए भी है न, तीसरा, biological product को पता लगाने के लिए, तो इस आप धी questions जो पूछे जाते हैं न, clear समझ में आ रहे हैं, यह छोड़ी छोड़ी चेक करने के लिए, हमने सीधे इसको चुहे में टेस्ट करके देखा, फिर human trials की है, जैसे भी जो corona की वैक्सिन है उस पर, पहले animals पर testing की गई, और फिर human trials शिरू हुए, और फिर human trials के बाद, अब फाइनली वो रशिया और कहां कहां पर, उसको proper authorization मिल गया है, कि आप वैक्सिन दे सकते हो मार्टे, समझ रहे हैं मेरी बाद, चलो जी, 87 की बात करें बच्छो, 87, आसान है, match the column, इसको ऐसे ऐसे match करना है, 87 question, आसान question है, एमफाइसीमा, अलफा वन एंटिट्रिप्शन, याद होना चाहिए, और एमफाइसीमा आप लोगों ने कहां पढ़ा है, breathing and exchange वाले में, हम लोगों ने खूब question कर लिए इसके, तो वन का टू कहां पर हैं, सिर्फ एक ही जगा पर हैं, वन का टू कहां पर हैं, सिर्फ एक जगा पर हैं, आप आसान हो जाता है, 87 का वी answer, है ना, कहानिया clear, next is 88, ट्रांसजनिक अनिमल आर प्रिपेरड फॉर दी फॉल्विंग डिजीज अनलेसिस है, एक्सेप्ट, किस चीज के लिए ट्रांसजनिक अनिमल यूज नहीं किया जा सकते, देखो, कैंसर के लिए कर सकते हैं, यह देखो, यहां पर लिखा रहें गोगों, हाँ, रिमिट्वाइड आर्थ्राइटिस के लिए भी ट्रांसजनिक मॉडल डेबलप हो चुके हैं, उसमें पहले टेस्ट करेंगे, फिर इसको दबा देगे, और अल्सहाइमर के लिए भी है, इन तीन चार का तो है, एड्स का नहीं है, 88 का अंसर समझ गया है, वंडर्फूल, बहुत अच्छे बच्चों, बहुत बड़े, शलो भाई, रोजी की बात करते हैं, रोजी, बाईलो जी ने, रोजी नाम को गाई का नाम रख दिया, ठीक है ना, शलो जी, अगली बात, रोजी is a transgenic cow, क्या करते हैं, बहुत clear फार में, 89 की बात करते हैं, ये क्या किस तरह का milk protein produce करते हैं, जिसके अंदर extra milk protein है, 2.4 gram per liter, extra है, जादा है, बहुत होता है 2.4 gram, कौन सा है, alpha-lact-albumin, clear, more balanced diet than normal milk, हाँ मेरी वोईस आ रही है, proper सारे बच्चों को, alpha-1-antitrypsin-use-2, treat emphysema, ये बात इल्कु clear होगी, और in 1997, first transgenic cow, rosy produced, और जिसके अंदर human milk protein है, तो यहाँ पर ये चीज है, इसको जाकर अभी के अभी, yes, अभी के अभी क्या करेंगे, highlight कर लेंगे, अगर इससे पहले highlight नहीं किया था, बहुत छोड़ी सी बात है, common सी बात, इसके questions आप एंगे, right, तो 1997, 90 का answer आ गया, 91 का answer बताव बुच्चों, 91 का answer, GM motrosgenic, animal are used in testing, safety of polio vaccine, before these are used on human, है न, तो कौन सा है, जिस पर हमको polio testing, हमने पहले, polio की दवा उसको पिला कर देखी, 91 की बात कर, मैंने दुबारा भी बताया तुमको, vaccine safety में यहाँ पर लिखा भी हुआ है, बच्चों, यह देखो, transgenic mice, जिए जो चूहा है, है इस पर चेक किया गया, बाते समझ पा रहे है, transgenic mice are being used to test safety of polio vaccine, NCRT की line है, रड़ा लोग, कोई confusion नहीं, आपको कई questions ऐसे परिशान करने के लिए देदेंगे, कि cow पर test किया गया, नहीं जी, ओके गाय हमारी माता है, हमको कुछ नहीं आता है, है ना, नीठ हमारे पास है, और नंबर लाना पाप है, चलो जे, समझ गया, sheep पर भी नहीं किया, और transgenic viruses भी पर नहीं किया, but the thing is what, mice पर किया गया, done, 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 चरोप और पर बहुत अच्छे, 92 की बात है, how many varieties of rice has been estimated, तो ये bio-diversity बारे chapter से भी, यहां का question आ गया, मिल्कुल ठीक, 92, clear, जड़ा देखें, rice के form में, बता दो भई, बता दो, बता दो, तो बात कर रखें है, GEAC की full form की, जरूर याद करेंगे, first thing, first thing, और rice के बारे में बात कर रहें हैं, यहां पर, rice एक important food है, जो की, यहां पर, तो यह 2 lakhs की बात कर रहे हैं, 2 lakh varieties इंडिया में ही हैं, बाकी दुनिया में तो अलग लग, तो यहां पर 2 lakhs, done, okay, done, 93 की बात करें मिच्छो, 93, use of bio resources by multinational companies, इसको क्या बोलते हैं, हाँ वही, जल्दी से बताएंगे, 93, that is called as what, 93 का आंसर बताओ, that is what, bio piracy, सब को बता है, सीधी से line दे रखिये, सीधी सी, done, यहां पर पूरा paragraph दे रखता है तुम्हारा अगर नहीं पता तो as it is याद करेंगे, as it is bio piracy, ठीक है, which variety of rice was patented, by a US company, 94 की बात कर रहे है, तो बास्मती राइस, याद रखेंगे क्या, बास्मती राइस, very important, ठीक, डण, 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 चलो जी, अगली बात, 95 की बातें करेंगे, 95, बहुत इसे औं सिंपल, गवर्मेंट अंड, तूक, वर्मेंट बाति श्वर्मेंट राइस, अधर अधर अंड, जी, गवर्मेंट रहेगे, जी, जी, the second amendment of Indian patent bill that takes such issue into consideration जिसमें किसी ने biopiracy कर लिया तो उसको बचानी के लिए इंडिया में Indian patent bill पास हुआ है उसका second amendment उसमें modification चीजों को याद रखेंगे answer क्या हुआ बच्चों yes बिल्कु ख्लियर तो 95 का answer biopiracy act नहीं बिटा ना क्या बोल रहे हैं Indian patent bilancy it ने direct दे रखा है याद करेंगे कोई डाउट किसी बच्चे को अभी तक नहीं होना चाहिए yes चलो 899 और 90 और 100 तो पांच question और करेंगे पांच एक दो question और extra देखें ओकी जी which Indian plant have either being patented और attempt Indian plant की बात करेंगे तो जी बास्मती भी किया गया था टर्मरिक भी किया गया था और नीम भी किया गया था लगादो जी ओल आफ यह सारे ही टार्गेट किये गया था अगला यहां पर दे रखेंगे अंसी आटी में बहुत अच्छा question है golden rice exactly है क्या golden rice exactly है क्या अच्छा 99 तक ही है ना चरू ठीक है परफेक्ट है तो golden rice exactly क्या है बच्छों छोड़ा सा question सिंपल सा question राइट तो 97 की बाते हम कर रहे हैं अपर एक ट्रांसजोनिक rice है जिसके अंदर beta-carotene है जिसके अंदर क्या है बच्छों beta-carotene बहुत simple next 98 की बात कर रहे हैं बहुत simple RNAi में क्या होता है gene silencing किसके थू होती है यह question हुचा यह बस 99 तक ही कर रहे है यहीं तक है फिल modified questions आ जाएंगे तो क्या बात कर रहे हैं RNAi gene r तो यहां पर शापर होता है अपना हता हम कल हम लोग cell वाले से start करेंगे लेक्स ही है ना उसमें कितना अच्छा तुम लोग कर पाते हों तो 98 की बात कर रहे हैं 98 में हमारे पास बहुत सिक्वेंस के पॉम में RNAi में हम लोग double stranded RNA यहां पर यूज़ कर रहे हैं 98 में क्या हुआ बच्छों वंडर और आज का आखरी का question अचा जिन बच्छों की genetics strong है या जिन बच्छों को NCIT की हर line से questions चहिए तो मेरी 830 की अभी अभी शाम की अभी आधे गंडे बाद डिनर करना चाओ और डिनर कर लो मैं genetics के बहतरीन 150 questions लेकर आ रहा हूं तुम्हारी बहतरीन pure NCIT based याना line to line questions के पौम में 150 questions लेकर आ रहा हूं 830 पर तुम लोग मिल जाओ